दहकते हुए पत्थर के कोयले लाओ और दोनों हथेलियों पर मेरे रखो, देखें पाप नष्ट हुए या नहीं। गोस्वामी जी ने लिखा है, तुलसीदास जी ने, गोपद सिंधु अनल शीतलाई, अर्थात समुद्र गाय के खुर के बराबर हो जाता है राम नाम के प्रताप से, और अनल अर्थात अग्नि में शीतलता आ जाती है। आज मुझे देखना है कि मेरे हथेलियों पर लाल लाल दहकते हुए पत्थर के कोयले रखने पर ये बात सिद्ध सत्य होती है कि नहीं। गोस्वामी तुलसीदास जी की बात तो निश्चित ही सत्य होगी। मुझे ये देखना है कि मेरे पाप जले या नहीं, मेरे पापों का नाश हुआ या नहीं। आसन से बैठे हुए साधु ये बार बार बोल रहे थे। उनके कहने से, उनकी इच्छा के अनुसार कुछ भक्त लोगों ने ला करके एकदम लाल लाल दहकते हुए कोयले उनकी दोनों हथेलियों पर रखे और वो मुस्कराने लगे। उनके हथेली पर जरा सी भी गर्मी नहीं आई, न चमड़ी जली, न उनको कोई परेशानी हुई। और उन्होंने कहा, तुलसीदास जी का वचन सत्य है और निश्चित ही मेरे पाप सब जल गए। आप लोग देख रहे हैं, राम नाम ने मुझे पवित्र कर दिया है। जय हो राम नाम महाराज की, जय हो तुलसीदास जी महाराज की। श्री सीताराम जी, आपके नाम में अनंत शक्ति है। भाव विभोर होकर के उन्होंने आग के अंगारे हाथ में लिए हुए प्रभु को प्रणाम किया और फिर झुक करके धीरे से कुछ देर तक हाथ में लिए हुए खड़े रहे, बात करते रहे, उसके बाद रखे। उनकी पवित्रता का प्रमाण सबको मिल गया। और तब संतों ने उनका नाम कहा, अब आपका नाम ज्योति बख्श तो नहीं है, पहले आपका नाम ज्योति बख्श था, अब हम सब लोग आपका नाम कृष्णदास रख रहे हैं। एक महान सिद्ध भक्त उपेंद्र दत्त थे, उन्होंने अचरा और लिंगोटी पहनाया। एक महान सिद्ध संत ने उनको आशीर्वाद दिया और कहा कि मनुष्य अपने इसी जीवन में सब कुछ कर सकता है, एक घनघोर पापी भी महान पवित्र हो सकता है। ये सब आपने करके दिखलाया है।
भक्तों, जिसकी चर्चा की जा रही है आप समझ ही गए, उनका नाम था ज्योति बख्श, जो अब संतों के प्रिय हो गए थे, प्रेम पात्र बन चुके थे और कृष्णदास नाम हो गया था। पर अब भी जानने वाले ज्योति बख्श नाम से उनको संबोधित करते थे। ये अयोध्या जी के निकट में एक जनौरा नाम की जगह है, आठ दस किलोमीटर अयोध्या जी से होगा जनौरा, उस जगह के रहने वाले थे। अब से नब्बे वर्ष पहले वो विराजमान थे, महान सिद्ध पुरुष थे। ये जनौरा गांव, पहले इसका नाम था जानकी नगर और उसके बाद इसका नाम हुआ जनकौरा, जनकौरा से जनौरा हो गया। राजा दशरथ जी से राजा जनक ने ये गांव मोल लिया था, क्योंकि जब वो आते थे जानकी जी से मिलने के लिए तो वो कहते थे कि बेटी के नगर में रहने पर वहाँ की वस्तुओं का सेवन करने पर अपराध लगता है, इसलिए मैं ये गांव खरीद रहा हूँ और मैं यहीं रुका करूँगा। तो उन्होंने एक बहुत बड़ी सोने की संदूक में तमाम जवाहरात भर करके दे करके दशरथ जी को तब ये गांव खरीदा था। तो इसलिए जनक जी ने खरीदा था तो जानकी नगर नाम हुआ और जनकौरा नाम भी हुआ, अब जनौरा नाम है। उसी जगह पर ये ज्योति बख्श रहते थे, जिनकी कथा मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। कुछ पिछले संस्कार से और कुछ नासमझी बस और कुछ कुसंग बस मनुष्य पाप कर्म में लग जाता है। उस समय उसकी बुद्धि ये काम नहीं करती कि ये ठीक नहीं है और जीवन इससे खराब हो जाएगा, अगला जन्म बिगड़ जाएगा, ये सब नहीं सोच पाता है। किंतु यदि वो अपने जीवन में परिवर्तन लाए तो इसी जन्म में सब कुछ उसको मिल जाता है। इसके प्रमाण स्वरूप थे ज्योति बख्श जी। ब्रह्मवैवर्त पुराण में लिखा हुआ है, नामनोस्त यावती यावती शक्ति पाप निर्हरणे हरे तावत कर्तुम न शक्नोति पातकम पातकी जना। अर्थात नाम महाराज में पाप नष्ट करने की इतनी ज़्यादा शक्ति है कि उतना पाप कोई जीवन में कि बहुत ज़्यादा सोच विचार कर करे तब भी नहीं कर पाएगा।
बस आवश्यकता ये होती है कि अपने पिछले कर्मों को त्याग कर सावधानी पूर्वक नाम की शरण में जाए, सावधानी पूर्वक भगवान नाम का आश्रय लेकर के भजन में लग जाए और प्रभु की कृपा पर विश्वास करे। जहाँ भी हम हैं, हर जगह हमारे ऊपर ठाकुर जी की कृपा होगी, हो रही है। इस पर विश्वास करके नाम साधना में कोई लग जाए तो इसी जीवन में उद्धार हो जाता है। जैसा कि मैंने आपको बतलाया, जनौरा जो अयोध्या जी के पास में है, वहाँ ये ज्योति बख्श जी हुए थे। और जब ये पंद्रह साल से ऊपर के हुए, तभी किसी कारण से पाप की तरफ मन चला गया और चालीस वर्ष की उम्र तक इनसे पाप बहुत हुआ। उसका वर्णन करना bhakt charitavali में उपयुक्त नहीं होगा। इन्हीं के एक चाचा थे, उनका नाम था हरिहर बख्श। ये रेलवे स्टेशन पर माल बाबू थे, किंतु इतने ईमानदार थे कि एक पैसा किसी से नहीं लेते थे, केवल अपनी तनख्वाह से ही गुजारा करते थे। और जब ये रिटायर्ड हुए तो अंजना नाम की एक जगह थी, अंजना के बाबा कहलाते थे वहाँ के बाबा, उस सात कोस दूर इनके घर से पड़ता था जगह। वहाँ ये हरिहर बख्श जो चाचा जी इनके थे, ज्योति बख्श के, ये सात कोस दूर पैदल जाते थे, रामायण सुनाते थे उनको। और वो महाराज साधु जो थे जिनको ये सुनाने जाते थे, वो पानी तक को नहीं पूछते थे। फिर भी बारह वर्ष सुनाया रोजाना जाकर, एक दिन भी कभी उन्होंने गैप नहीं किया। ऐसे भक्त थे वो हरिहर बख्श जी। और इन्हीं के भतीजे थे ज्योति बख्श, जिनकी बात मैं बतला रहा हूँ कि इन्होंने बहुत पाप किए थे। एक दिन ज्योति बख्श हरिहर बख्श जी से रामायण सुनते सुनते थोड़ा सा मन में इनके कुछ भाव आया, जैसे ठाकुर जी ने अपनी कथा के माध्यम से इनमें परिवर्तन करने का निश्चय कर लिया। उन्होंने अपने चाचा से कहा कि यदि कोई अन्न न खाए, दूध न पिए, सिर्फ जल पिए, तो क्या वो जिंदा रह सकता है?
तो हरिहर बख्श जी बोले कि भगवान की लीला भगवान ही जाने, मैं तो नहीं जानता हूँ, लेकिन ठाकुर जी के यहाँ कुछ भी असंभव नहीं है। तो जोती बख्श बोले कि अगर मैं अन्न खाऊं तो गऊ का मांस खाऊं और दूध पीऊं तो गऊ का खून पीऊं, मैं केवल जल ही पीऊंगा। तो घर के, उनके परिवार के औरत और स्त्री पुरुष, मतलब परिवार के सब लोग बोले कि तुमने कसम खाया है, क्षत्रिय होकर के कसम खाए हो, सिवाय जल के अब कुछ नहीं लेना, क्योंकि तुमने अन्न और गऊ गाय का मांस बता दिया और दूध को गऊ का खून बता दिया, और ऐसी कसम खाए हो तो अब केवल पानी पीना भले ही जान चली जाए तुम्हारी। उन्होंने कहा ठीक है, मैंने कसम खाया तो सोच विचार करके ही खाया है। चालीस की उम्र में ऐसा अचानक परिवर्तन उनके जीवन में हुआ था। हाथे में एक कोने में छप्पर डलवा दिया गया, जोती बख्श के लिए ही छप्पर डाला गया, कच्ची दीवार उठा करके, और उसी छप्पर के नीचे जो एक कुटिया टाइप का था, केवल एक किवाड़ लगी थी, वो बैठ करके राम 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 रात दिन प्रारंभ कर दिए। और महाराज केवल पानी पीते थे, चालीस दिन तक केवल पानी पिया, और मजबूत आत्मबल और शरीर में भी बल था, दृढ़ निश्चय था, इसलिए चालीस दिन तक नहीं टिके वो। केवल पानी पीते थे, चार पांच दस्त होते थे रोजाना। धीरे धीरे दस्त बंद हो गए, पेट साफ हो गया और तब भूख प्रारंभ हुई। ऐसी जबरदस्त भूख लगने लगी कि बहुत परेशान हुए। तब अपनी चाची से उन्होंने धीरे से एकांत में बुला करके कहा, रात में मुझको चोरी से कुछ खिला दो, नहीं तो मेरे प्राण निकल जाएंगे। भादों का महीना था। चाची रात में आलू की सब्जी और पूड़ी लेकर के थाली में चली। घनघोर अंधेरी रात थी, कुछ बूंदें पड़ रही थी, रह रह करके बिजली चमक जाती थी। जब उनकी कुटिया के निकट में पहुंची तो उन्हीं के परिवार का एक आदमी जग गया और वो लघुशंका के लिए उठा और उसने देखा कि विद्युत की चमक में देखा कि उनकी जो चाची हैं जोती बख्श की, वो भोजन लेकर के जा रही हैं, पूड़ी और सब्जी।
तो वो आदमी जो था वो उन्हीं के परिवार का था और वो बहुत ही कड़क स्वभाव का था। उसने कहा, रुको, क्षत्रिय होकर के कसम खाए हैं, खाने को मत देना, भले ही मर जाए, मर जाने दो, खाने को मत देना। क्यों कसम खाया है? चालीस दिन राम राम जपे हैं, पानी पीकर जिंदा रहे हैं, आप सब मिट्टी मिलाने जा रहे हैं, कुछ भी खाने को मत देना, मर जाने दो। बस ये सुनने पर उनकी ज्योति बख्श की चाची लौट गई और तब ये लेट गए। भूख ने बहुत तंग किया, लेकिन ये जल ही पीते रहे और कुछ नहीं खाए न पिए, जल के अलावा कुछ नहीं लिया। और छह महीने तक इसी तरह से जल पीते रहे और तमाम तकलीफ झेलते रहे। कुछ प्रारब्ध था, पिछले कर्मों का कुछ फल भी मिल, मिलना था और प्रारब्ध भी था कि तकलीफ तो बहुत हुई, लेकिन पक्का निश्चय, आयु बाकी थी, मरे नहीं। छह महीने केवल जल ही पिया, तब भूख चली गई और बिल्कुल कुछ भी खाने को मन नहीं होता था। पानी जबरदस्ती पीते थे और कुछ भी नहीं खाते थे। राम राम निरंतर जपते रहते थे। महाराज, एक सिद्ध संत ने एक पत्थर की टुकड़ा पटिया आदि लगवा करके बड़ा चबूतरा टाइप का बना दिया था। गर्मी में धूप में उस पर लेटते थे वो। गर्मी की धूप में, मई जून की धूप में उस पर लेटते थे, पत्थर के चबूतरे पर, और इधर उधर करवट लेते। कई बार तो शरीर की खाल भी जल गई। और जो अकौड़ा होता है, कहीं मदार बोलते हैं, कहीं अकौड़ा बोलते हैं, कहीं आक बोलते हैं, उसके दूध दांत में लगा लगा करके दांत उखाड़ उखाड़ करके फेंक दिए और सारे दांतों को ख़त्म कर दिया। अकौड़ा के दूध लगा लगा करके भोजन पहले ही छोड़ दिए थे। बहुत अद्भुत तप किया और इस तरह से चौदह वर्ष तक लगातार कठिन व्रत, केवल पानी पी करके रहना, दांतों को तो उखाड़ कर मानो अपने कर्मों का प्रायश्चित कर लिया। और चौदह वर्ष तक निरंतर राम राम करते रहे।
और तब उनको ऐसा लगा कि अब वो पूर्ण निष्पाप हो चुके हैं। उनके पिछले पंद्रह साल की अवस्था से चालीस वर्ष की अवस्था तक किए गए पाप समाप्त हो चुके हैं। ये उनको पूर्ण रूप से पता चल चुका था। तब उन्होंने कहा था कि मेरे हाथों पर कोयला रखो और मैं देखता हूँ कि मैं निष्पाप हुआ कि नहीं। और प्रमाण मिल गया, वो निष्पाप हो चुके थे। राम राम करते रहते, लगातार राम राम करते रहते और किसी से कुछ बात नहीं करते थे। चौदह कोस की परिक्रमा केवल पानी पी करके करते थे, पानी के अलावा कुछ वो खाते पीते ही नहीं थे। चौदह वर्ष से ज़्यादा हो चुका था उनको भोजन त्यागे हुए और अब शरीर में बल हो गया बिना भोजन के ही। अयोध्या जी की चौदह कोस की परिक्रमा करते थे, कोई उनके साथ चल नहीं सकता था, इतना तेज चलते थे। बड़े बड़े सिद्ध संतों ने उनका दर्शन किया। उनकी कुटिया के छपरा को बंदरों ने तोड़ डाला था, छप्पर को। कई जगह बड़े बड़े छेद हो गए थे, लेकिन वो उसके नीचे बैठे थे और बहुत से संत बैठे थे। पानी बड़ी जोर से बरसना शुरू हुआ और इतने बड़े छेद होने पर भी कुटिया के अंदर एक भी पानी का बूंद नहीं आया, जबकि बड़े बड़े पक्के मकान, अच्छे अच्छे मकान टपकने लगे थे। बाद में फिर दूसरा छप्पर बनवाया गया, मजबूत बनवाया गया। इटावा के राजा के कोई संतान न थी, वो इनके पास आता था। वो राजा इतना धर्मात्मा था कि उसके दो दरबारी ऐसे थे जो केवल यही बोलते थे कि महाराज आप राम राम भूल गए। हर पंद्रह मिनट बाद दरबारी दोनों बोलते थे कि आप राम राम भूल गए, और राजा फिर राम राम करने लगता था। अर्थात राजा भक्त था, वो इनका दर्शन करने आता था। ये किसी से कुछ लेते तो थे ही नहीं। सन 1930 के आसपास में इनका शरीर छूटा था और बड़ी अद्भुत तपस्या शक्ति थी। राम नाम का बड़ा अद्भुत प्रभाव इनके जीवन में उतरा था। बहुत बड़े सिद्ध सिद्ध महापुरुष आकर के, अच्छे अच्छे संत लोग, अच्छे अच्छे भक्त लोग इनका दर्शन करके प्रेरणा प्राप्त करते थे। और ये प्रत्यक्ष प्रमाण जैसे इनके जीवन से मिलता था कि मनुष्य यदि भटक गया है, गिर गया है तो उठ सकता है, भटक गया है तो सही रास्ते पर आ सकता है।
गलती मनुष्य से होती है, लेकिन वो अपने जीवन को सुधार सकता है। कोई भी ऐसा मनुष्य नहीं है जो पापी से पवित्र नहीं हो सकता है। ये इन्होंने अपने जीवन में करके दिखला दिया। अद्भुत चरित्र है जोती बक्स जी महाराज का, जो हम सभी लोगों के लिए प्रेरणादायी है। श्री राधे राधे, जय श्री राधे।